Preposition topic में कई बार आप लोगों ने यह पढ़ा होगा कि छोटे स्थानों के नाम के पहले at का और बड़े स्थानों के नाम के पहले In का यूज किया जाता है। पर कई बार आप लोगों ने यह भी देखा होगा कि इलाहाबाद और कानपुर जैसे बड़े शहरों के नाम के पहले at का और किसी गांव जैसे छोटे स्थान के नाम के पहले In का यूज कर दिया जाता है। ऐसा क्यों किया जाता है, यही इस वीडियो में मैं आपको समझाऊंगा। इस फिगर में एक घोड़ा फील्ड में एक पोल के पास खड़ा हुआ है। इन दो स्थानों में फील्ड एक्सटेंशन है और पोल उस फील्ड का एक पॉइंट है। किसी सेंटेंस में दो स्थान दिए जाने पर जो पार्ट एक्सटेंशन का होता है, यानी जो विस्तारित पार्ट होता है, उसके पहले इनका और उस पॉइंट के पहले, यानी उस छोटे स्थान के पहले at का यूज किया जाता है। इसीलिए फील्ड के पहले इनका और पोल के पहले at का यूज किया गया है। सेकेंड एग्जाम्पल में I have breakfast at eight o'clock in the morning. Morning सूर्य निकलने से लेकर के दोपहर के पहले तक के पूरे टाइम को कहते हैं। यहाँ पर मॉर्निंग एक्सटेंशन है और एट ओ क्लॉक उस मॉर्निंग का एक छोटा सा पॉइंट है, इसीलिए मॉर्निंग के पहले इनका और एट ओ क्लॉक के पहले at का यूज किया गया है। इस फिगर में एक आदमी रूम के एक डोर पर खड़ा है। यहाँ पर रूम स्थान में एक्सटेंशन है और डोर एक पॉइंट है, इसीलिए रूम के पहले इनका और डोर के पहले at का यूज किया गया है। I stayed at Gonda for a week. किसी भी सेंटेंस में अगर प्लेस और टाइम दोनों दिया गया हो तो वहाँ पर प्लेस बड़ा माना जाता है और इसीलिए प्लेस के पहले केवल at का यूज कर देते हैं। वीक यहाँ पर छोटा मानते हैं, इसलिए इसके पहले किसी भी प्रीपोजिशन का यूज नहीं करते हैं। I was educated at Kanpur. यहाँ पर कानपुर पूरे शहर की बात ना होकर के जो स्पीकर है वो जिस स्कूल में पढ़ा है कानपुर की, उसकी बात हो रही है, इसलिए कानपुर के पहले at का यूज किया गया। इस सेंटेंस में पूरे शहर कानपुर की बात ना होकर के केवल एक पॉइंट स्कूल की बात हुई है, इसीलिए कानपुर के पहले at का यूज किया गया है। I am writing this book in Hati village. Hati एक विलेज है जो कि एक छोटा सा स्थान है, फिर भी इसके पहले In का यूज किया गया है, क्योंकि जब जो स्पीकर होता है यानी जो बोलने या बताने वाला होता है वो उस टाइम उस जगह पर अगर मौजूद है तो उसके लिए वह स्थान उसके सामने बड़ा है, इसीलिए उस स्थान के पहले In का यूज किया जाएगा।